आजे आपनी समक्स दोरण बार जी विग्नान ना प्रक्रण आंट मानव स्वास्थ्य अने रोगों सम्बंदित भाग एक ना विश्य वस्तो साथे उपस्तिच्चुं। मित्रो रोग अने मानव स्वास्थ्य ए बेवच्चे नू घर्षण कदाच जे समय थी मानव जातनी उत्पत्ती थाई छे त्यार्थी लईने आज सुधी थती रही जे। परियावरण सतत बदलातु रहे छे। बदलाता परियावरणनी साथे आपणे तादातमे साधता साधता आवा रोग कारको सामे पन जजुमिये छे। रोग कारको, रोग वाहको, एव पण एक उतकरांती माती पसार थाईने, जेम आपणी उतकरांती थाईचे, आपणों विकास थाईचे, एम एव पण इटला जविक्सीत बनी रहता होईचे, अने ते थी आपणी आवा रोग कारको, अने रोग वाहको, वच्चे थी पसार थ प्रक्राण में आवाज केटलाक मनुस्य जातने स्परस्ता रोगों तेने निवारवाना उपायों अने आ रोग आपने नौ थाए ते मांटे आपने शूं तकेदारी राखवी जोई ते अने आपनु इम्मिनो सिस्टीम आपनु रोग प्रतिकारक तंत्र यहनी सामे केवीरी ते लड़ता आपे छे ते अंगे नी चर्चा करी शूं भाग एक मां अपने मानाव जीवन ने स्परस्ता केटलाक मुख्य रोगों यहना विश्य जानकारी मिड़ी शूं तो शर्वात करिये जुना विचार हो थी के व्यक्ती तंदु रस्त छे के रोगिस्ट छे यहो के स्वास्थ अंगे नी एक मान्यता के स्वास्थ ने लांबा समय थी शरीर अने मन नी एविस्थी ती मान्वा मा आवती हती जेमा देहना केटलाक वात पित अने कफ जेवा दोश्यों नू संतुलन जड़वाई रेतु अने प्राचिन ग्रिकना हिपोक्रेट्स तेमाज भारत्ये आयर्वेदिक चिकित्सा सास्त्र पण आज मान्तु हतु कफ प्रकृती पित प्रकृती ए आजे पण अपणा स्वास्थे साथे संक्लाईली एक मान्यता जे अपने एक चोक्कास आहार चोक्कास जीवन धोरण साथे जारे संक्लाईला या पच्छे एक प्रक्रियाओ आपना सरीर ना स्त्राओ अंतह स्त्राओ पार्चकरसो ए बधा पर एनी असरो थती होई ज़्या अपने गणी वखत व्यावार मा गणा बदाएवा व्यक्तियों ने उलखिये छे अथवा जानिये छे के एव एक चौकस फरियात करता होई के द तेने एज वस्तु आहार तरीके लेता एने कसी प्रतिक्रिया नथी जोआ मलती परंद्ट एक चौकस वर्गने आ संबंधे को एक प्रतिक्रिया जोआ मले छे शेरीर मां तो एज ए भेद छे ए भेद ने बुदकाल नू जुनू आयरवेद सास्त्र चीकित्सा सास्त्र एने सरीर ना स्वास्त साथे सांकलता आता कफ प्रकुरूती पित्त प्रकुरूती अने तेने आधारे एवो कहो व्यक्ति वधू तंदुरस छे और कहा व्यक्ति ने आवा परिबलो नी तातकालिक असरो थाई छे वगेरे विशे निमान्यताव धरावता आता अगल जोए एवो मान्वामा आवतु हतु के कालू पित्त धरावता व्यक्ति गरम मिजाजवळा हता अने तेमने ताव रहतो अने आ प्रकार ना तारण पाचर आम जोवाजे येतो मात्र एक शुद्ध विचार दारा हती अने त्यार पच्छी प्रयोगात्मक पद्धतियो द्वारा विल्यम हार्वे करेल रुधिर परिवहन निशोध अने थर्मोमिटर न उप्योग द्वारा निदर्शन करु के कालू पित्धरावता व्यक्तियों न शरीर मा तापमान सामान्य हतु अने तेना थी स्वास्त नी सारी तरल विशे नी परिकल्पना खोटी पुर्वार थे गए। तापमान ए कोईपन प्रकुर्थी दरावता होई, पित प्रकुर्थी दरावता होई, कप प्रकुर्थी दरावता होई, तापमान तो बदानू सर्खुज रेतु होई छे औने कॉंस्टांट रेतु होई छे, अचल रेतु होई छे, हाँ, सीवाई कि आपनने रोग ग्रस् प्रतिकार तंत्र ने असर करें अने तेना द्वारा प्रतिकार तंत्र आपनों स्वास्तिय जालवी राखें आम मन औने मानसिक अवस्था आपनी तंदुरस्ती ने असर करें जे मित्रो आपना स्वास्तने जालवामा आपना चेता तंत्र औने अंतहस्त्रावी तंत्र आ बे तंत्रनु संकलन खुबज जरूरी जे चेता तंत्र उर्मिवेगो सर्जन करी ने अंतहस्त्रावी तंत्र ने उत्तेजित करी आपे जे अने परिणा में चोकस प्रकार ना अंतहस्त्रावो चोकस समय जरुयात प्रमाने चोकस प्रकार नी ग्रंथी माथी स्त्राव पामे जे एले आम जोवा जईए तो जे व्यक्तिनू अंतहस्त्रावी तंत्र अने चेता तंत्र ए बेनू संकलन खूब सारू होई तो ए व्यक्तिनी तंदुरस्ती अन्य व्यक्ति करता खूब सारी छे आपड़े उकईए कारण के शरी ना बीजी चाया पचेक प्रक्रियाव योग्यस्तरे थवा माटे अंतहस्त्रावनू संतुलन ए खूब ज अगत्यनू होई जे अन्तहस्त्रावने सक्रिया करवा माटे ए ग्रंथियों ने उत्तेजित करवा माटे के जेथी करीने अंतहस्त्रावनू सिक्रेशन एनू स्त्राव, योग्य स्तरे थाय, तो ए माटे एमा चेता तंत्रानी पंड एटलीज असहनिय मित्ता जुवा मड़े छे. माटे अंतस्त्रावी तंत्र अने चेता तंत्राना सम्तुलन ने आवशक गणियुँचे. आपनों स्वास्थ्य नीचे आपेल बाबतो थी प्रभावित्थाये जे. मित्रों आपने तंदुरस्त चाहिए, के रोगिष्ट चाहिए, ए माटे किटलाक परिबढ़ो, के जनी अंदर एक वाद करिये तो जननीनिक खामियों. खामियों नी असरो जे बाबक ने जन्मती तेना माता पिता पासे थी वार्सा मा मड़े. आएक एविस थिती छे रोग नी, के जननीक खामियों दरावता रोगो, एमा आपने कोईपन वीजी सारवारो सरल्टा थी नथी कराविशकता. एटला मटे जननीक खामियों दरावता रोगो, आम जुवा जाईये, तो आपने एने स्विकारी लेवा पड़े. त्यारे तेने आपने बाहियों उपचार पद्धती थी, के जैने आपने अपने अपने मेडिकल सायंस, मेडिसिन सारवार, दवानी सारवार, एना थी आपने एने सारू करीशकता ना थी, कारण के जन्मजात होती होईचे. माटे ए खामियों जे छे, ए कदाच अत्यानूं जे मेडिकल सायंस छे, एनी केटलीक सफलताओ, एनी केटलीक उपलबदताओ थी, आपने केटलाक जन्मजात रोगों नी आंसिक राहत आपती सारवारों उत्पन करीशक्या छे, परन्तु तेम छता मोटा बागनी जन्मजा साथे संगर्ष मेरीते पसार करवी पड़ती होई जे, बीजू छे, चे, एपांड आपनों स्वास्त्य प्रभावित करती स्थिती छे, आपने रोजबरोजना जीवन मां एक सामाजिक प्राणी तरी के आपने जीविये छे, एल्ले स्वभाविक छे, कि गणा बधा लोकों आपना संपर्क मा आवे जे, ए लोकों पैकी गणा बधा लोकों कोईक चौककस रोग धी पीडाता होई जे, और ए रोगों कोईक संसर्ग जन्य रोग धरावता होई, त्यारे स्वभाविक के आपने ज्यारेमना संपर्क मा आवे, तो एवा किटलाक रोग कारकों आपना श मुक्त वातावराण नी अंदर घणा बद्धा सुक्समा जीवो रो आईरस बैक्टेरिया जीवा कि जे मानावस्वास ने नुक्षान पहुचाड़ी सके जे एना संपर्क मां आपने आविये औने जो आपनों रोग प्रतिकारक्त अंतर नबलू होई तो आपने ये चेप असर करी जाए औने आपने केटलाक रोग ना बोगी बनी जता होई ये जे नमब त्राण आपनी जीवन शैली आपनने रोग थाओ नो थाओ आपने केटला तंदुरस्त रेव ये मांटे तमें अहीं केटलाक मुद्दाओ जोई सको छो जे मां खोराक जे आपने खईये चे पाणी जे आपने पीये चे खोराक अने पाणी ए आपनने स्वस्त राखवा माटेना खुबज महत्वना बेगटको जे आपने खोराक तो बधाज खईये जी परन्तु केवो खोराक खाओ जोई तो आपना प्रतिकारक तंत्रने सक्रिय राखी सके आपना प्रतिकारक तंत्रने वदू विक्सित करी शक एवो खोराक आपने खावो जोए, हेल्दी खोराक, तंदुरस्त खोराक खावो जोए, खोराक मां एवा बद्धाज घटको आपने मलवा जोए, कि जे आपना एंटी बॉडी ने उत्पन करावी शके, पाणी एपन रोग फिलावा मां टेनू एक बहु खुब मोटू अने मह हत्वनू परिबल छे, तो पाणी पन, चोखो पिवु जोए, तानके पाणी द्वारा पन गणा बदा रोगो फिलाता हो जे, आगली बावत नी बाद करिये, तो आराम, आराम व्यायाम, औने आपनी आदतो, शरीर आपनू एक जैविक तंत्रज, औने ए तंत्र होई, इल् एने पन सतज चलाविये, तो एनी कारेक्षम ता पन गटे, तो आपनू शरीर एपन एक जीवंत तंत्र छे, माटे आ तंत्रने जो तमरे लांबा समय सुदी, औने सारी रिते चलाव होई, तो एने आराम आपव जरूरी छे, माटे पूर्तो आराम एपन स्वस्तरेवा माट एक जावी छे, औने विजी वाज्ये करी छे, व्यायाम शरीर ना बधा तंत्रने एक्टिव करवा माटे, एने एक उन्जन पूरू पाडवा माटे, तमरे एक चोक कस प्रकान ना व्यायामों कसरतो पन करवी जुए, औने आदतो, आदतो माँ आपना सवार्थी, आपनी द सरीर नी स्वच्छता माटे नी आपनी कारजी, आपनी तकेदारी, एक तमाम आदतो नो एमा समावेस थाए, आपने किटला स्वस्त रेऊचे, केवी रिते रेऊचे, रोगों थी केवी रिते बचूँचे, ए बधो निर्णाई आपने च करवानों छे, माटे आपने सुग तो तेना कंई रिते व्याख्याइद करी शकाए, एटले के स्वस््त व्यक्ति कोने केव, एवो एवह एना अर्थ थाय, तो एना अर्थ मात्रा आपने एवो कही हे के रोगनी अनुपस्थिते के शारंडेरिक स्वस्तादा न थी, एटले रोग छेव, ना, तो रोग आथवा तो एक कही बाबतों साथे संक्लाईली छे तेनी वाद करिये तो ते संपुर्ण पणे शारिरिक, मानसिक औने सामाजिक अर्थमा लई शकाए तंदुरस्त व्यक्ती मात्र शारिरिक रिते औने कोई क्षती नथी एटले तंदुरस्त छे उन नथी आपने स्वस्त क्यारे कई तो शारिरिक अर्थमा मानसिक औने सामाजी शारिरिक रिते आपने हेल्दी होवा जोई ए फिट होवा जोई तंदुरस्त होवा जोई ए तो बराबच परन्तु मानसिक रिते पन आपने स्वस्त होवा जोई व्यक्ति फिजिकली गमे ओफिट होई परन्तु एनी मानसिक ता ए मानसिक रिते नबलो होई नासी पास सहलो होई तणाव मा रहतो होई तो ए व्यक्ति ए मानसिक रोगी केवाई ये स्वस्त ना क्यावाई, माटे स्वस्त होवा माटे मातर सारेरिक स्थिती ने ध्यानमा ना लेता, मानसिक स्थिती ने पन ध्यानमा लेवी जोई, अने सामाजिक हीत व्यक्त करतो हो जोई, सामाजिक हीत व्यक्त करतो हो एनो अर्सूं करी शक्ये, तो एनो एक उदाहरणा पिए तो के आतंक वादी, आतंक वादी माटे तमें विचारू, तो ए व्यक्ति शारीक रीते आपड़ा करताक दाज फीट छे, मानसीक रीते ए खुबच चपल छे, ए नित नवा आपने पण ना समझ पड़े एवा एक्सन प्लानो करतो होई छे, गोठाउतो होई छे, पन ए ए समाजना विरुद्ध माज, ए समाजिक विरुद्धीक कृत्य करज, अने अना थी समाजने नुक्षान थाए जे, माटे एवु नहीं, इले समाजिक हीत व्यक्त करता होऊ जोए, त्यारे आपड़े व्यक्ति तंदुरस्त छेऊ, तोईश रक्किये। अवे स्वस्त होवाना फाइदा सुन, व्यक्ति स्वस्त होई, तो सुन फाइदा थाए, तो अहीं जिक कयुछे प्रमाणे, कि जारे लोको स्वस्त होई, त्यारे त्यों वधुक सक्षम ताथी काम करी शक्ये छे, औने परिणा में उत्पादक्ता माँ वदार होथाए अन संस्था अथवा कोई कंपनी होई कोई फैक्टरी होई तो त्यां काम करता वर्कर हो त्यां काम करता मानाव बढ़ समझो के बद्दा तंदुरस्त होई तो बदा नियमित आवे हजरिया पे नियमित पुतानू कार्य करे और परेणा में खुब सरस्रिते कार्य थाई और परिणाम उत्पादन पर सीधी असर पहुंचे के धारेलों उत्पादन मेड़वी शकाई नहीं माटे आएक सीधो फाइदो छे बीजु स्वास्थ्य ए आयुश्य वदारे अने शिशू अने माताना मृत्युदर्मा गटाड़ो करे एडले स्वस्थ होई तो लांबो के पन जानिये चे तमें पेपरों मा वादता होसो के प्रसुत इवकते माता अथवा बालक अथवा बनने नाम रुत्यु थवा नो दर गणो वदारे जे तो अयम थवा पाच्छलनु जे कारण चे तेमा पन ए सगर्भावस्ता दर्म्यान गर्पस्त सिशू अने मात्रू ब बनने कोई रोग ग्रश्त स्थिती मा आवे गया होई तो तेवा संजुक मा आ मृत्यु दर वदी जतो होई जे तो जो आपणे समाज तंदुरश्त होई तो आपणे आ बाल मृत्यु और प्रसुता बन्ने ना मृत्यु ने आपणे निवारी शक्के और स्वस्त जीवन राखवा माटे ना उपायो लखेला जे नहीं तामें वाची सको छो के स्वारू स्वास्थिया आपड़े जालवू होए तो कया कया मुद्धाव आपड़े ध्यानमा राखवा जोई तो लखेल मुद्धाव माँ प्रथम संतुलीत आहार संतुलीत आहार तो संतुलीत आहार क तो आहार ना आम जोवा जेतो टोटल साथ गटको जे कार्बोहाइडरेट प्रोटीन लीपीड नुकलिक एसीड विटामिन्स खनीज तत्व अने पाणी मित्रो तमारे जो तंदुरस्त रह overlap હोई तो आपनों खोराक एवल हो जूए कि आपने दर्रोज आवज प्रोग लिए अभ चैए सवर्थी सान सुदी में तमें नुए झेह कए खिवाज्व, एमाल एटली कार्जि राखो कि तमारा खोराक मां आ साथ गटक जे में अत्यारे गणाविया छे ये साते साथ गटको एमा आवी जवाजुए एमा समाई जवाजुए तो एवो जे खोराक होई ए खोराकने अपड़े संतुलीत आहार तरीक ओल की सुँ अने अहो खोराक लेनार व्यक्ती समझो के ए भाग्येज बीमार पड़े ज़े तारण के शरीर ने तमाम गटों को ज़ेरे मड़ी जता होई त्यारे आपड़ा सरीर ना एंटी बोडीज ज़े आपड़ा सरीर ना प्रतिकारक तंत्राना मुख्या गटक छे एनु उत्पादन योग्यस तरे थाए औने परेणा में आपड़े तंदूरस्ती ने जालवी सक्किये माटे विवीदता सभर खोराक खाओ औने आ साथ गटों को ज़े छे कार्बोहेडरेट प्रोटीन लीपीड नीकली कैसी पाणी खनी जक्षार अने विटामीन ए साथे साथ गटों को तमार आहार मा आवे एवी कालजी साथे खोराको खाओ विजु जे व्यक्ति गट स्वच्चता व्यक्ति गट स्वच्चता एपन महत्वनी जे जो आपणे शारीक रिते स्वच्च रहे तो रुख कारोको आपणा शरीर सपाटी पर जमा थता न थी और परिणा में अपणे तंदुरस्त रहिस्त क्ये और एना माटे आपणी जे स्नान करवानी आपणा शरीर न अंगो दांच सफाई वाल सफाई आपदा पाचल आपणे योग्य ध्याना पूजोए और स्वच्च रहे वानों प्रहेत्न करवो जोए त्यार पच्ची अन्यमुद्दाव जोए अगर नियमित व्यायां और योगनो अभ्यास नियमित व्यायां और योग आ बन्ने जे छे एपण शरीर ने एक चोकस उर्जा पूरी पाड़े छे और परिणा में आपणा स्वास्त ने आपणे वधारे सारू बनाई शक्किए अने छल्लो मुद्दो रोगों प्रत्य जागरूत्ता अने शरीर ना विवीत कारियों पर तेमनी असरू आपणे जे मानाव समाज मा जीविये छे एमा आपणे आपणी आसपास ना लोकों मा जो कोईक चोकस रोगों फिलाता होई तो ए रोग अंगे नी जानकारी आपणने चोकस होवी जोईए एना रोग कारको को कोण छे एना रोग वहको को कोण छे जेती करीने आपने एवा रोग कारको थी बच्वाना प्रहत्न उपायो अगाव थी विचारी शक्किए औने रोग आपणा सरीर माँ प्रवेशेज न अने रसीकरण जे छे ए रसीकरण मा आपने आज प्रक्रण मा आगड़ेना विस्से जानी सुंग के रोग काराक आपणां शरीर मा प्रवेसे अने पच्छी आपणने कोई एक रोग थाए तो एना पाचलनू कारण के आपना एंटीबोडी पूर्ता विक्सी सकता ना थी तातकाली माटे रसीकरण मा अगाव थी जमारीन आखेला नबला करेला वाइरस बेक्टेरियाने आपना शरीर मा दाखल करवा महावेज जेती करीने जारे खरे खर वास्तविक जीवन त एज रोग कारों को जेर आपना शरीर मा दाखल थाए तो ए पहला ज आपना शरीर मा चौकस एंटीबोडी क्रियेट ठाई जाए छे औने परेणा में आपने रोगती बची सक्किये छे तो आवा रसीकरण ने पन आपने जे उत्सर्क द्रव्यों तैयार थाए छे एनों चौकस समय चौकस नीकाल थाओ जोए वहको नू नियंत्रण रोग वहको माखी मच्छर वगेरे जे रोग वहको जे रोग वहको दूर थावा जोए आरोग्य प्रद खोराक जेनी आगलवाद थाई गई छे के तंदुरस्त हेल्दी खोराक खाओ जोए पाणी ना स्त्रोत नी जालावनी जे टाकी माँ पाणी सच्वातू होई संग्रहातू होई एनी योग्य सफाई थवी जोए आम सारू सास्ते जालावा माटे आ उपन्ना मुद्दाओ जरूरीज रोग थयो क्यारे के हुआई तो रोग थयो क्यारे के हुआई जहरे आपना सरीर ना एक के वदू अंगो के तंत्रोना कार्यानी प्रतिकुल असर थाई जेने कारणे विविद चिन्हों के लक्षणों जोआमडे त्यारे आपने केऊ के आपने तंदुरस्त न थी अने आप रोग बे प्रकार ना होई जे एक चेपी रोग औने बीजा बीन चेपी रोग कोने के हूँ तो जे रोगों एक व्यक्ति मा थी बीजी व्यक्ति मा शरण ता थी फेलाई तेने चेपी रोग को है औने एनु एक उदाहरण आपिये तो AIDS अने बीजी चेपी रोग कोने के हूँ तो के बीजी रोग नु उदाहरण केंसर जे बीजी बीजी रोग चेपी शेर ना समपर्क मा रएवा थी तमे ए व्यक्ति ने हाथ मिलाओ यह नि साथे जंवा बैसो यह साथे बैसो वाच्चित करो तो ए रिते फेला तो नाथी माते न बीन चेपी रोक्याओ माज एनू उदाहरं छे कैंसर रोग ग्रस्त स्थिती लावा पाचल आपणी किटलीक आदतो पन जवाबदार बनेज एनू एक उदाहरं छे नशाकारक पदार्थोनू सेवन नशाकारक पदार्थो तमाकू वीडी सीगारेट जमा जनो उप्योग महदन से अपने आसपास ना लोको माँ जोईये छिए एस इवाई चरस गांजो अफेन एवा प्रकानना केटलाक रसाणों एनो पन व्यापक उप्योग केटलाक शेहरों मा युवा वर्ग माँ जुवा म प्रभावीत करे छे अवे जो ये मानवमा सामान्य रोगो मनुस्य मा रोगो सर्जवा माटे अनेक सजीवो जेवा के बैक्टेरिया वाईरस फूग प्रजीव कुरूमी जवाबदार छे आवा रोग प्रेरक सजीवों ने रोग कारक कहे छे एले के जहना द्वारा रोग फ आपने रोग कारक कही सुन और ए रोग कारको नो जे फेलावो करे ज एन्ने आपने रोग वाहक कही सुन आम बद्धा परोब जिवियों रोग कारक छे और ते ओ याज्मानना देहमा के देह उपर रहीने तेने नुक्षान पौंच आ डेज रोग कारको आपना शरीर मां प्रवेशी गुणन पामी ए टले के एनी संख्यावमा वधारो करेजे एनी प्रजनन थाएज आने एनी संख्यावधे जे आपड़ा सरीर मां और आपनी आवशक क्रियावमां क्रेल पहुचाडेज परिणा में बाहियाकार औने कारियात्मक ख्षती सर जाएजे रोग कारोकों माटे जरूरी छे के तेओ यजमानना अंतह परियावरान अनुसार पोतानू जीवन अनुकुलीत करे मित्रो, आम तो आपने रोज बरोज कहीं केटला आए रोग कारोकों ना संपर्क मा आवता होई जीजे परन्तु आपने रोजे रोज मादा परता नथी, रोजे रोज आपने कोई रोग थतो नथी हाँ, क्यारेक आपणे रोगिस चोकस बनी जहिएजी, पन रोजेरोध थता नथी, कारण आपणा सरेर्मा पन एक चोकस प्रतिकारक तंत्र कुद्रते विक्सावेलूज, माटे कोई पन रोग कारक शरीर्मा प्रवेसे, तो ए सफल थाई जासे औने आपणे रोग थायज जास और बिल्कुल मानवानु नाथी, और ए माटे सतत कोई गब्राट चीनता पन राखवानी नाथी, के मने कोई रोग थाई जासे. कारण के रोग कारको ए आपणा शरीर मां दाखाल थाया पची आपणा शरीर मां ए त्यारेज सक्रिय थाई शके जहरे आपणा शरीर नी प्रक्रुती ने अनुकुली थाई शके आपना शरीर मा आज प्रक्राण मा आपने आगल जोई सुँ यवाएवा अंत्रायो कुद्रते मुक्यला छे के जेनी सामे रोगकारक टकी शक्तू ना थी माटे जो रोगकारक आपना सरीर मा आवी प्रक्रूती सामे जो अनुकुली थाई तौज ये आपना सरीर मा सफल ठाई जाए और आपने रोगी बनाई शक्तू उधा हरन तरीके जे रोगकारक को आंत्रमार्ग मा प्रवेसे चे तियोर मा जठर ना नीमन पी एच मा जीवन तर जे खुब मानव समाजनी अंदर मानव जीवन साथे गनिष्टरी ते संक्लाईला छे अने मोटा बागना लोको आवा रोगना भोग बने छे तो ए रोगों नो परीचाई मेडविये प्रथम छे टाइफोईड टाइफोईड इस साल्मोनेला टाइफी नामना बैक्टेरिया थी थतो रोग छे एटले बैक्टेरिया जन्य रोग कई शकाई अने मनुष्यमा टाइफोईड नो ताव प्रेर्वा माटे ये जवाबदार छे आ रोग केवी रिते फेलाई छे तोके आ रोग कारक्त दूशीत आहार अने पाणी द्वारा नाना आत्रडामा प्रवेसे छे अने त्यां थी ते रुधीर द्वारा शरीर ना अन्य अंगो मा पहुचे जे रोग ना सामान्य लक्षणों तोके सतत ताव आवे अने 49 डिगरी सेंटिगरेट थी 40 डिगरी सेंटिगरेट सुधिनो पन थाव थाई जाई शरीर नबलू पड़ी जाई एले नबलाय आवे पेट मां दुखाओ रेवानी फरियाद थाई अने पेट मां दुखाओ एटला माटे रे कारण के यहनु रोग कारक पाचन तंत्र मां स्थान लेज़। कबज चयात रहे, माथु दुखे, भूख न लागवी औने रोग खुब तीवर बनी जाई जो योग्य समय योग्य सारवार न लेवाई होई तो तेवी स्थितिमा आंत्रमार्ग मां काणापन पड़ी जाई औने परिणा में व्यक्तिनों मृत्युपन शक्या छे। आ रोग नू निदान विडाल टेस्ट द्वारा करवामा आवे जे। मेडिकल ख्षेत्र नू आनू एक उदाहरं छे मेरी मेलोन। आ मेरी मेलोन एक स्त्री नी वाद छे जेनू उपनाम टाइफोईड मेरी छे। अने आ अमेरिकानी अंदर एक रसोई गर चलावतिया स्त्री नी वाद छे मेरी मेलोन। कि जने टाइफोईड रोग थो हतो अने परिणामे एस स्त्री नी पोताणी खोटी आदोतो थी एना शरीर मा थी आ रोग कारक ए जे रसोई बनावति हती ए रसोई मा आवी अने ए रसोई खानार जे पन व्यक्तियो अता ए बदाने मोटा पागना नेमा थी एमने अने एरी ते लगबग 50 थी उपर नी संख्यामा मेरी मेलोन द्वारा एनी रोसोई खावा थी टाइफोईड रोग नो फिलावो थाएलो अतो एवो एक रेकोड छे हवे आपड़े जुए नियुमोनिया स्ट्रेप्टोकॉक्स नियुमोनी औने हीमोफिलास इन्फलियांसा आ बन्ने जीवाणु अना नाम छे आ जीवाणु मनुष्यमा नियुमोनिया प्रेर्वा माटे जवाबदार छे नियुमोनिया फेप्सामाना वायुकोष्ट ने संक्रमित करे छे परिणामे वायुकोष्ट प्रवाहिती बराता स्वचन संबंधी गंबीर समस्या ओसर जाये छे अने नियुमोनिया रूगनी अंदर फेप्सामा वायुकोष्ट अ बन्ने बैक्टेरिया ओ स्ट्रावने काराणे वायुकोष्ट प्रवाहिती बराई जाये जे अने परिणा मे जे वायुकोष्ट नी अंदर जर आपडे स्वासनी क्रिया दर्मियान वातावराण माती ओक्सीजन ग्रहन करिये तो ओक्सीजन थी ओक्सीजन थी ओक्सीजन दाखल थो जोए परन्तु पिला बैक्टेरिया ना श्त्रावने काराणे ख़ती नाथ Hugh आपने संवाच्वस्वासदर्मियन स्वास्णिख्यादर्मियन वातावरन माथी ऑक्सिजन ग्रहन करिए तो ये ऑक्सिजन थी ए वायुकोश्टों फुल्वा जोई ये येमा ऑक्सिजन दाखल थाओ जोई परन्तु पिला बेक्टेरियान ना स्त्रावने कारणे ये हवायमा बराय शक्ती नाथी औने परेणा में स्वसन संबंधी समस्याओ सर जाती होई छे अग रोगना लक्षणों चे तावावो ठंडी लागवी कफ माथु दुखु औने ती व्रस्तिती मा रोग ती व्रस्तिती पर पहुंच होई योग्य समय प्रिमुन्या रोगनों फेलाओ कही रीते थाई छे तो के रोगिष्ट व्यक्ति द्वारा खांसी के छींक द्वारा मुक्त करवा मा आवेला बिंदुको जेने आपने वायू विलेयो अथ्वा एरोसॉल्स तरीके ओड़किये छे ए स्वास द्वारा अंदल लेवा थी के वासान नो वापरवा थी पंड आ रोग तंदुरस्थ व्यक्ति मा फेलाई छे एना चिन्होमा अतिसार एले जड़ा लागवा मरडो प्लेग डिफ्थेरिया आ अन्य पंड जीवानु जन्य रोगों छे अने ए पंड निमोन्या अने टाइफोईड नी जेम बेक्टेरिया एलेके जीवानों ती फेलाता रोग छे हवे आपड़े जोए खुप सामन्य रोग शर्दी मित्रो आपड़ा माथी कदाच कोई एव ना होई के जेने आटला वर्स्तना जीवन कालडर्मियान शर्दी रोग ना थग होई शर्दी ए वाईरस जन्य रोग छे एना वाईरस न सामन्य रोग शर्दी फेलावे छे ते नाक औने स्वसन मार्ग ने संक्रमित करे जैरे फेपसा ने संक्रमित करतो न थी एना लक्षणों थी आपड़े बद्धा परीची चीए करण के आपड़े बद्धा शर्दी माथी क्यारेक ने क्यारेक पसार थाई चुकिया छे नाक बन थाओ, तेमाथी स्त्राव थाओ, गलू सुकाओ, गसारो, कफ, माथू दुखू, ठाक लागो, अने आ बधाल अक्षणों समझो के 37 दिवस सुधी जुवा मलेज। शर्दी रोग नो फेलाओ के भी रीते थाई छे, तो के दर्दी नी खासी औने छीक द्वारा निकल ता बिंदू को जारे स्वस्त व्यक्ति द्वारा स्वासमा अंदर लेवा थी, के एना पैन, पुस्तक, प्यालो, दर्वाजाना हेंडल, कॉम्पीटर ना कीबॉर्ड, के मा सामे राकेली वस्तू आपड़े अंपने वाइरस माटने जानी क्याजिक, वाईरस सजीवनी निर्जीवनेत् function जोडती कडी तो यह वाईरस गें व्यक्ति ना, पने प्रवेसी सके अने ने रोगिष्ट बनाविश रके मैलेरिया मनुस्यमा किटलाक रोग प्रजीव द्वारा पन ठाए छे अने प्रजीव द्वारा थत्तव एक रोग दे छे मैलेरिया आ रोग माटे प्लाजमोडियम नामनों प्रजीव जवाब दार छे अने ए त्राण प्रकार ना प्लाजमडियम प्रजाती एकच छे जाती जुदी छे प्लाजमडियम वाईवेक्स प्लाजमडियम मैलेरिया अने प्लाजमडियम फैलसी पेरम आ त्रोन जे रोक कारोगो छे, त्रोन त्रोन परेजीव, ये पई की प्लाजमोडियम फैल्सी पेरमत्वारा जे मैलेरिया थाई छे, ये सव थी घंबीर छे इने गतक छे प्लाजमोडियम नूँ जीवन चक्रनी वाद करिए तो प्लाजमोडियम केवी रिते आपणा शरीर मा दाखल थाए और केवी रिते आपणा ने असर करे तो प्लाजमोडियम ए मच्छर ना करडवा थी मादा एनाफिलस मच्छर जरे तंदुरस्ट व्यक्तिने करडे छे त्यारे तें तंदुरस्ट व्यक्तिना सरिर्मा प्लाज्मोडियम नी एक अवस्था जैना स्पोराजवईट के वा माले छे ए दाखल करे छे औने ए स्पोराजवईट त्यार बाद ए तंदुरस्ट व्यक् आलिंगी प्रजनन करें छे और पची थी, फरी पाच रुदीर मा आवे छे और द्यार रगत करूंगा हृमोग्लोबीन ने विघ्रटीत करें छे और inouft फोलनी राव्री स्थित्य पर przeci संक्रमीत एनाफिलस मादा मच्छर जहरे मनुष्यने करड़े छे त्यारे प्लाज्मोडियम स्पॉरवजोईट स्वरुपया मनुष्यना देहमा प्रवेसे छे शर्वातमा आ परोब जिवी यकृत कोश्मा गुणन पामे छे यकृत कोश्मा दाखल थाया बाद एनी संख्या माँ वदारों करे छे अलिंगी प्रजनन्दी पची रक्तकण पर आक्रमन करे छे अने परिणामे रक्तकण फाटी जाई छे अने रक्तकण फाटवा थी एक वीस पदार्थ नाम याद राख़्ू हीमोजायन मुक्त थाई छे जेने अनुसरीने एने 34 दिवसे ए व्यक्तिन ठंडी लागे छे अने वधू ताव प्रेगाई छे आ तबक्के मादा एनाफिलास मच्छर चेपी व्यक्तिने करडे त्यारे आ परोब जीवी मच्छन ना शरीर मा प्रवेसे छे जहां तेनों विकास आगल थाई छे अने त्यां ते गुणन पामीने स्पोरोजोईट सर ज प्रेगाई फ्राई थाई अने आ मधा एनाफिलास मच्छर कोई व्यक्तिने करडे त्यारे आ परोब जीवी तेना शरीर मा प्रवेसे और टेनों विकास उपर जणावे मुझस फरी पाचो चालू थाई लेके एक साइक्लिक प्रक्रिया चालू थाई चक्रिया प्रक्रिया अने मेलेरिया ना परोप जीवी ने पोतानू जीवन चकर पूर्ण करवा माटे बैय यजमानी जरू पड़े मच्छर अने मनुस्य अहीं आख्वी जे अना जीवन चकर नी वाद छे एक अहीं चित्रात्म करीते रजू करेली छे जे तमारा पाट्या पुस्तक मां खुप सार बते है दर्साविलीए जे अहीं धी तम्हें जोह शको आ तंदुरस्त व्यक्तीनों सत्यारेमे एक मत्छर कर्डी रहलू चे मादा ऐना बीलास मक्छर अने ए मादा एनाफिलस मच्छर ये तंदुरस व्यक्ति ना शरीर मा स्पोरोजोईट डाखल करेज़ए आ स्पोरोजोईट त्यार बाद एज व्यक्ति ना यकृत मा पहुंचेज़ यक्रूत मां पहुंचे या बाद आ परोब जीवी अल इंगी प्रेजनन करे अने कोस ने तोड़े पची रुधिर्मा मुक्त थाए अने रुधिर्मा दाखल थाया बाद अही तमें जोई सको के रुधिर्मा ना रक्तकन सम्बंदित हीमोगलोबिन ए हीमोगलोबिन ने विग अने आतरडामा फ्ल rugged करे अने नरप्रेजनन कोस माधा प्रेजनन कोस अही असुधिनु जीवन चक्र ए मनुस्यना सरीर्मा पूर्ण और आ जन्ञीं हाजर रहे छे त्यार बाद आरोगिष्ट व्यक्ति नोहहार्ज्चे के जने फरिपाच्वाव मक्षायोगलोगलोबिन अने ते मच्छर नी अंदर अहीं तेना जन्यों स्थाडां तरीत थाई छे कोना प्लाज्मोडियम ना अने ए जन्यों लईने ए मच्छर नी अंदर एनो विकास थाई छे मच्छर ना आतरडामा फलन थाई एनो विकास थाई अने त्यार बाद एनी लाल ग्रंथी माँ मच्छर नी लाल ग्रंथी माँ फरी पाचाई स्पोरोजोईट आवे छे अने जारे आहू मच्चर फरी पाजु कोई तंदुरस्त व्यक्तिने करडे त्यारे एना सरीर मास पौरोजोएट डाखल करे जे माटा आएक आखकी चक्रिय प्रक्रिया एनी यहीं आपड़े जोह सक्किये जे त्यार पचिनो रोग छे अमीबासिस के अमीबिय मर्डो मनुष्यना मोटा आत्रडामा जोहा मल्टा परोब जीवी प्रजिव एंट अमीबा हिस्टोलाइटी का द्वारा अमीबासिस के अमीबिय मर्डो थाये जे एना लक्षणों छे कबज याद थवी उदर प्रदेसमा दुखाओ अने खेंचाण अनुभवव मल्मा स्लेसमा जेओ मल साथे स्त्राव थवो अने मल साथे रुधिर पण बहारावु जे रुधिना गांट सोरुपे जोहा मडे जे आ रोग केवी रिते फेलाई छे तो एना फेलावाना स्त्रोच छे घर माखी अने आ रोगना यांतरिक वाहको तरीके घर माखी खुबज एमा अग्रेसर छे जे चेप ग्रस्त मलमाना परोब जीवी ने खौराक तेमात तेनी पैदास सुधी वहन करी तेने दूशित करे छे अने आ रिते मल द्वारा दूशित थहल पीवानू पाणी अने खौराक आ चेप के फेलावनों मुख्य स्त्रोच बने छे त्यार पचिनों रोग छे एसकेरियासिस ए आंत्रमार्गिया परोब जीवी करम्यू के एसकेरियासिस जैने क्रुमी जन्य रोग माटे जवाब दार मानूआ मावे छे रोग ना लक्षन छे आंत्रिक रक्तस्त्राव थो, स्नायू मैं दुखाव थो, ताव आवो, एनिम्या, पंड थाई शके एने कारणे अने आंत्रमार्ग माँ अवरोध सर जाओ तो आ ए रोग ना लक्षन रोग नो फेलाओ, रोग केवी रिते फेलाई छे तो के चेप ग्रस्त व्यक्ति ना मल साथे आ परुप जीवी ना इंडा बहार आवे छे ते माटी, पाणी, तेमाज वनस्पतियोंने दूश्रीत करे छे अने स्वस्त व्यक्ति माँ तेनो फेलाओ, आवा दूशित पाणी, शाकबाजी, फ़ल, वगेरेना सेवन्थी थाई छे हवे पचीनो रोग छे हाथी पगो, जने फिलारी आसिस तरीके पण आपने उलखिये छे आ रोग माटेनो रोग कारक छे वावचेरिया बेनक्रोफ्टी, अने वावचेरिया मलाई, जे हाथी पगाना क्रूमी तरीके पण उडख्वा मावे छे, आ एक क्रूमी जन्य रोग छे आ क्रूमीयों पश्च उपांग नी लसी का वाहेनियों मा धिमे धिमे, दीर्ग कालीन सोजो सर्जी वर्षो सुधी तेमा यजमान तरीके आ यजमान मा रहे छे अने घणिवार आ रोग थी जननांग पन प्रभावित थाए छे, अने घणि मोटी विक्रूती सर्जाई शके तमें यहीं फोटोग्राफ मा हाथी पगानो रोगिस्ट व्यक्ती जोई शको जो के पगमा केवी विक्रूती हो सर्जाई अन परिणा में सरीर केव बेडोल बनी शक्तो होई छे आ रोग मा टेनो रोग वाहक मादा मच्चर जननू नाम चे क्युलेक्स फैटिजन एक क्युलेक्स फैटिजन मादा मच्चर जारे स्वस्थ व्यक्तीने करडे त्यारे आ रोग कारक ते व्यक्तीना शेरीर माँ फैलाए छे त्यार पची एक विजो खोब जानीतो रोग छे दादर जने आपने साधी बासामा धराज तरीके पण उलखिये छे ए फूग जन्य रोग छे आपना शरीर पर पण फूग अधार लेती होई छे परोब जीवी तरीके आपना शरीर नी सुस्क सपाटी ओपर पर पण फूग जमा थती होई छे अने ते आवा धराज जिवा रोग माटे जवाबदार बनती होई जे तो एना माटे नू रोग कारग नू नाम छे माईक्रोस्पोरम, ट्राइकोफाइटोन अने एपिडर्मोफाइटोन आब दी तमाम फूग छे एना लक्षणों शरी ना विवीद भागो जिवा के त्वचा, नक, शीरो त्वचा वगेरे पर ते सुसक, सलकिय, उजरडा सरूपे देखाईज अहीं फोटोग्राफ मा तमें दराज जे व्यक्तिने थाएली जे एनी त्वचा जोई शको जो जे एनी असर ग्रस्त स्थिती बतावेज आवा जखमनू बहिया लक्षण सुँ तो एकतो आ जखमो देखावा साथे जखम मा तीवर खंजवाड आवे औने हुफाड आने भेज युक्त वातावरं मा ते और व्रुद्धी भामे एनू लक्षण छे गड़ी युक्त त्वचास थाने जवा के जहंग प्रदेस औने पगनी आंगडी एवा विस्तारों मा पंड ए जोवा मड़े एनो फेलावो के वी रिते थाई जादर सामन्य पणे माटी के चेपगरस्थ व्यक्तिना टुवाल कपडा के कांसका नो उप्योग करवा थी थाई छे तो आवा चेप गरस्थ व्यक्ति ना आवा टुवाल, कपडा, कासका एनो आपड़े सामुई कुप्योग ना करवो जोईए नई तो ए तंदुरस्थ व्यक्ति मा पण फेलाई सके हवे छे चेपी रोगनू अवरोधने नियंत्रण अवा चेपी रोगनू आपड़े अवरोध नियंत्रण के विरीते करी शक्कें तो के चेपी रोगना अवरोधने नियंत्रण माणे व्यक्ति गत्त तेमा जन्समुधाईनी स्वच्चेता जालवनी खुब अगत्यनी छे तो व्यक्तिकत स्वच्छता में अपने सुँ राखवा मांटे अपने बदा दरोज स्नान वंगेरी क्रियाविदी माती पसार थाय定 तो एरीते सरीणे साफ सुत्रू राखवी पिवा मांटे स्व lizard पाणी नो उप्योग करवा खोराक, शागबाजी, वगेर ना सेवन समावेस करो आगल वाद करी तेम तंदुरस्त खोराक खावो जो ए संतुलीत खोराक खावो जो ए तमाम प्रकान शागबाजी खावा जो ए जथी करी ना अपने तंदुरस्त रही सक्किये अवे जाहर क्षेत्रणी वाद करिए सामानेरी ते रोग चाड़ो जे फेलाई छे ते जाहर जीवन साथे स्परस्ता मुद्दाव पणे नी अंदर संकड़ाईला छे जमके नकामा तेमाज उत्सर्क पदार्तनो योग्य निकाल करवो आजे आपडे जानियेचे के सरकार पण स्वच भारत अभ्यान हेठल सफाई माटे नी खुब मोटी जुम्बे सेमने उपाडेली छे अने सरकार ना गणबदा नियमो अने प्रयतनो लोग जागरूती ना प्रयतनो आमाटे प्रयतना सिल छे अने मात्र आपड़ू घरज नहीं, मात्र आपनेज नहीं, आपड़ा विस्तारों, आपड़ू फढ़िव, आपड़ू शेरी, आपड़ू मोल्लों ये तमाम साफ रेवा जुए जेथी करीने रोग कारोकोने वृद्धीने तक नो मड़े अने आपड़े तंदुरसरही श स्वचेतामा नकामा तेमाज उत्सर्क पदारतनों योग्या निकाल करवो, जड़ाशय, कुंडा, खालकुआ, टाकी वगेरी नी समय अंतरे सफाय तेमाज तेने चोखा राखवा, तद उपरांत लोक उपभोग्यो माँ पन स्वच्चताना धारादोरन नो पालन थाए, त लोक उपभोग्यो वस्तु एड़ले के जाहेर शौचा लयो, तो जाहेर शौचा लयो माँ पन स्वच्चता होई, तो एनो उप्योग करनार तमाम, एमने पन कोई रोग कारक लागू ना पड़े, आवा उपायों वीसिष्ट रूपे एवा स्थानों पर अन्निवारिया छ के जहां चेपी रोग कारको खोराक अने पाणी ना मध्यम द्वारा फेलाता होई, जेवा के टाइफोईड, एमीबियासिस, एसकेरियासिस, आ रोग विश्चे महीती आपने आगल मेवी चुकिया छे, के जहां आपने जूँँछे, के आ रोग कारको टाइफोईड ना जी आतनों होवा जोईए, आगल, निमोनिया अने शर्दी जेवा होवा प्रेडित रोग मा उप्रिप्त जणावेल उपाईना उप्चारूपे चेपी व्यक्ति ना घढ़ संपर्क, तेमाज तेमना द्वारा उप्योग मालेवाईल वस्तुन उप्योग टाडवो जोईए, कर कीटको द्वारा फिलाता रोग, जेवा क्या मैलेरिया, कि जे मच्छर ती फिलाई छे, फिलारियासिस, महत्व पुण बाबत ए छे, कि रोग वहक अने तेना प्रजनन स्थर्णू नियंत्रण, अने तेना नाश आवस्यप छे, जेमके मच्छर नों उपद्रव, तो के मच जे लारवा छे, एमना जे डिम, ए खुला पाणी नी अंदर, खाबुच्या नी अंदर, एमा फेलाता होई छे, एमा उत्पन नथाता होई छे, तो तेवा स्थानों ए डिडिटी नों छंडकाव करिये, आवा पाणी ना सोर्स जे छे बदा स्त्रोत, एने आपने चोखा र करवा माटे रहणांक विस्तार माँ अने तेनी आसपास पाणी ने जमा न थावा देवु जोई, कारण के संग्रहित पाणी माच आवा रोक कारोकों ने विकस्वानी एक चोकस्तक मलती होई छे, आने ते पची आपना माटे नुक्षान कारक साबित्थती होई छे, गर्मा उपद्रावने आपने सक्के एटलो अठकावनों प्रयत्न तो करिये, परन्तु ए मच्छरों, जरे एक के ब्य मच्छर पंड गर्मा होई अने आपने एज मच्छर करडी जाए, कि जे रोग वाहक होई, तो एवात ही बच्वा माटे आपने मच्छर दानी न उप्योग आघंबिंषिया मातली मच्छर दिनबस धिनले फ़ाहती आपनी पास जमके कुण थीं ख म थाणों पणड और बच्ण आपने अने पत हमच्छर दोरी जरूरी ओस होई जैति मच्शन ब्रवेश अटका विशक आए आताव जाणेन चैति प्रमाणे मच्श संध्याका데 आपणा घर मा दाखाल थता ऊए नब नही आ आटका विशक आने पॉस जेवा व्यापक रुप मा फेलाएल रोग ना संदर्व मा पण आवा उपायो महत्व पूर्णों छे तो आ एडिस मच्छर नुपन तमारे ध्यान राकू जे डेंग्यु आने चीकन गुनिया रोग माटे जवाबदार छे आ एकम्नों छल्लो भाग जे जीविज़नान क्षेत्रे थहयली प्रगती रोग वहक्वने अटकवाओ माटे अध्वातो रोग सामे आपने लणवानी शक्ती पूरी पढ़वा माटे तो जी विग्नान क्षित्रे थायली प्रगतीने कारणे आपणने अनेक चेपी रोगोनी टककर जिल्वा माटेना कार्गत प्रयासो प्राप्त थाया छे मित्रो जी विग्नान नी जे अउशत सास्त्र साखा छे, मेडिकल सायंस छे, बायो टेक्नोलोजी छे ए सतत मानव जीवनने वदूने वदू तंदुरस्त केवी रीते बनावू, ते अंगे प्रयत नसिल छे दर रोज अथ्वातो रोज बरोज आपने जे जे रोग कारोकोना संपर्क मा आविये छे एना द्वारा थता रोगों थी आपने अगम चेती रूपे, अगाव थीज बची जईए, आपने रोग थायज नहीं, ते माटे आपने रसी करण ने अपनावी छे आ रसी करण आपना जीवी गनान ना गनान नी अथ्वा तो एना प्रयत ननी फोलस रूती जे अने जे आपने तंदुरस्तर आखवा माटे आपने प्राप्त छे अने तमारा माथी गना बदा बड़कोए पोताना बाल्य अवस्था माँ एक चोक्कस प्रकान ना रसी करण ना कोर्स माथी पास थया हसो अने एनो कारणेच कदाच आजे आपने तंदुरस्तरीते जीवी शक्किये छे बीजो मद्दो रसी अने प्रती रक्षा करण जेवा कार्यक्रमने कारणे शीतला जिवा जीवलेन रोग जड मूर्थी दूर थयो छे शीतला ओरी अच्छबडा आजे रोगो जेचे ए पहलाना समयमा खुब व्यापक प्रमाणे बालको मा जुवा मल्टा आता परन्तु रसीयो द्वारा एना स्मृती कोशो आपड़ा सरेर्मा उत्पन करावडावी ने आपड़े एवा रोगोंने जड मूर्थी दूर करवानों प्रयत्न कर्यों छे अने हमा सफल्टा पन मड़ी छे रसी ना उप्योग थी पोल्यो डिफ्थेरिया निमोनिया औने टीटेनस जेवा अनेक चेपी रोगोंने महदंसे नियंत्रीत आपणे करी चुकिया जे टीटेनस जे छे ए धनूर्विस छे औने पोल्यो नी वाद करिये तो गणा समय थी तमे पन खुब जन्नो प्रचार प पोल्यो ए पंगुता लावी देनारो एह रोग छे के जेना सुक्समा जीवो एक वखल स्वेरिमा दाखल थाए पची एनी सक्रिया असर आपणामा दर्शावी ने छोडे तो ए पोल्यो ने पन आपणे नाबूत करी सक्किया ची अने छल्ला केटलाई वर्सो थी पोल्यो न एक पंड नवा केस नोंधाया न थी जे रसी करण माटे नो एनो जे जुम्बेस चलावी छे अने घरो गर बाळकोने नना बाळकोने 0-5 वर सुधी ना बाळकोने पोल्यो नी रसी पीवडावी ने आपणे ए रोगने जड मूर्थी दूर करोमा सफल्टा मेडवी छे तो जेव तकनीकी द्वारा नवी अने वधू सुरक्सित रसीयो बनावी सकाये छे जेव तकनीकी द्वारा बार टेकनोलोजी जे पछे ना प्रक्रण मा तमे बनवाना छो अग्यार अने बार के जेमा बार टेकनोलोजी द्वारा केवी रिते आउवी रसीयो बनावामा आवे एना उदाहरणों तमने मर्षे एंटी बायोटिक तेमाज अन्य दवाना संसोधन द्वारा चेपी रोग नो प्रभाव रुप्ति उपच्यार करवा माटे पन आपने शक्षमता मेडवी छे तो आ रिते आ भाग एक मा अपने आपना मानाव जीवन मा खूब प्रसरेला एवा टाइफोईड, मलेरिया, निमोनिया, हथी पगो आवा बदा रोगों नो परिचे मिल व्यो आ रोगों सामे लड़वा माटे आपने व्यक्तिगत अने सामुहिक जन समुदाई केवी तकेदारी राक्वी जोए, श्यों करूँ जोए, जेती करीने आवा रोग कारकों नो फेलावाट के रोग वाहको नो नियंत्रन थाए अने आपने स्वस्त रहिशक्ये अने स्वस्त समाजनी आपने रचना करी शक्ये अने आपने स्वयम स्वस्त रहिए, आपने साथे आ प्रक्रणना भाग एक नों ही समापन करिये छे भाग बे साथे फरी मडिसूं त्या सुदी नमस्का